Investments in the securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
Face2Face trading के एक और वीडियो में दोस्तों आपका स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट vivek bajaj. दोस्तों कैसे हैं आप? All well, first class, learning कैसे चल रही है? I hope you are doing very very good. अगर आप Face2Face के सीरियस लर्नर हैं तो मैं आपको चैलेंज करता हूं कि आप शेयर बाज़ार में इस्टेब्लिश हो चुके होंगे। और अगर आप फ्री राइडर है, आप मस्ती करने आ रहे हैं, आप एंटरटेनमेंट देखने आ रहे हैं, तो शायद ये गलत चैनल है। और बहुत सारे चैनल है जो आपको एंटरटेन करवाएंगे, रादर फिंटरटेन करवाएंगे, बट मुझसे वो ना हो पाएगा। मैं तो लॉन्ग फॉर्म कंटेंट बनाऊंगा और आपके लिए सही नॉलेज लेके आऊँगा। दोस्तों इस Face2Face के अंदर में भी कमाल होने वाला है, बिकॉज आज जो मेरे साथ आए हैं ना वो कमाल है। आई थिंक, uh, मैं ये नहीं कहूँगा कि he has just started his journey, already वो उस लेवल पे पहुँच गए हैं कि मैं सोच भी नहीं सकता हूँ कि मैं उस एज में उस लेवल तक पहुँच पाता। 24 साल के मार्केट में एक्टिव पार्टिसिपेंट और एक बड़े चैंपियनशिप के विनर, ज़बरदस्त रिटर्न जनरेट किया और इंडिया का नाम रोशन करेंगे। मैं हमेशा कहता हूँ कि इंडियंस में इतनी पोटेंशियल है कि जो बाहर के बड़े-बड़े कॉम्पिटिशन्स है ना, US Investing Championship वगैरह, इसमें जब इंडियंस घुस जाएंगे तो वहाँ सिर्फ आपको इंडियंस नाम ही नज़र आएंगे। और ऑलरेडी इस साल के चैंपियनशिप, चैंपियनशिप के विनर्स में कई इंडियंस नाम हैं और मैं कोशिश कर रहा हूँ सब तक पहुँचूँ और आप तक उनको लेके आऊँ। दोस्तों आज के Face2Face के अंदर में US Investing Championship, चैंपियनशिप के विनर हमारे साथ जुड़े हैं जो Indore बेस है और इन्होंने ज़बरदस्त रिटर्न जनरेट किया है। तो इस वीडियो के अंदर में उनके, उनसे बात करेंगे, उनसे मिलेंगे। है 24 साल के, तकरीबन मेरी आधी एज के ही हैं, बट सीखने को बहुत कुछ मिलेगा मुझे उनसे। और, अ, जो नेक्स्ट वीडियो होगा, ये वीडियो तो आपको पता है ना थर्सडे को रिलीज़ होता है। नेक्स्ट वीडियो जो फ्राइडे को 5 बजे, जो मेरा टाइम आपके साथ ब्लॉक्ड है, उसके अंदर में डिटेल स्ट्रैटेजी, डिटेल डिस्कशन कि कैसे वो रिटर्न जनरेट कर रहे हैं और क्या वो कर रहे हैं जो हम सबको जानना चाहिए। तो लेट मी वेलकम इस Face2Face के लिए tanmay khandelwal को। Hello Tanmay,
Hello, thank you Vivek ji कि आपने मेरे को उस लायक माना कि मैं आपके शो पे हो पाया। मैं बोलना चाहता हूँ कि आपका शो इंडिया में सबसे स्पेक्टेकुलर शोज़ में से है। आपने जो ऐप बनाया स्टॉक एज, वो काफ़ी लोगों की आज मदद कर रहा है अच्छे स्टॉक्स ढूंढने में। एंड आई थिंक इंडिया में आप फाइनेंस इंडस्ट्री में और फिनफ्लुएंशियल इंडस्ट्री में शायद इंडिया के सबसे जाने माने नाम हैं। मेरे को यहाँ होने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू, थैंक यू. वैसे ये मैंने उनको बोलने नहीं बोला था, बट यू आर सो काइंड कि आपने शुरुआत में ये बात कह दी। It's a very humble feeling and I say that God has been very kind कि उन्होंने मुझे एक माध्यम पकड़ा कि मैं आप आप लोगों को आप तक पहुंचा सकूं और आपको लोगों तक पहुंचा सकूं। और Indore मुझे बहुत प्यारा है। एक तो मेरे मेरी पढ़ाई वहाँ से हुई है, I am Indore से, प्लस जो भी Indore से आए हैं स्पीकर, चाहे वो अश्विन भाई है चाहे बसंत भाई है, अमेजिंग, इतना क्लैरिटी, इतनी सोच में, और प्लस ऑलवेज स्माइलिंग।
Thank you. हाँ जी, हाँ जी।
ये तो कुछ है Indore के खाने पीने में कुछ खास बात है ना।
शायद Indore के अब तो हर ही चीज़ में ख़ास बात है, क्लीनेस्ट सिटी इन रो भी काफ़ी साल हो गया अब Indore.
या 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 एक मेरा वो बहुत ज़्यादा विश लिस्ट थी कि जब मैं एमबीए कर रहा था तो उसी समय मुझे लगता था कि यार यहाँ शिफ्ट हो जाना चाहिए, बट चलिए कोई नहीं, I am able to connect with people like you, so it's all as good as I am there.
Thank you, thank you Vivek ji.
<laughs> So Tanmay, you are 24, 24 साल की उम्र में यार मुझे सही में बताऊं, मैं एमबीए करने गया था जब मैं 25 साल की उम्र का था। 24 I was working somewhere and मुझे लगा एमबीए करने की रिक्वायरमेंट है, इतना कंफ्यूज था लाइफ में, तो एमबीए करने चला गया। फिर 27 को वापस आया, जॉब किया, मज़ा नहीं आया, तो लगा यार trading कर लेते हैं, राइट। और आपको 24 में ये पता है कि आपको trading करना ही है, और ये आज 24 के हैं, आपको तो पहले से पता होगा कि आपको trading करना है। तो we want to know your journey so that India gets inspired by someone like you, the younger population gets inspired. And I also want to talk to you about कि यार ये सही पाथ क्या है, because lot of youngsters are getting into derivatives, options trading, और आपका जो डोमेन है वो कैश मार्केट है, बहुत similar to what I I practice. तो वो भी हम मैं आपसे चर्चा करूंगा। तो ये 10-15 मिनट का इंटरेक्शन होगा before we record the next video for strategy.
Definitely.
तो आपका जर्नी बताइए, एकदम स्कूल से चालू करते हैं।
ठीक है विवेक। हाँ, पहले मैं कुछ भी बोलूँ विवेक जी, मैं बस एक चीज़ बोलना चाहता हूँ कि शायद आपके शो में आने वाले यंगेस्ट लोगों में से मैं हूँ।
हम्म, यस।
मैं अभी भी सीख रहा हूँ, तो अगर मैं कुछ भी बोलूँ जो आपको या ऑडियंस को सही या गलत लगे तो ये समझिए कि थोड़ा बच्चा करके मेरे को माफ़ कर दीजिए, ठीक है।
हम्म। <laughs>
थोड़ा आई थिंक मैं एक बार अब जैसे आपने बोला थोड़े अपने बैकग्राउंड के बारे में बताता हूँ।
हम्म।
अ, मैं Indore में, Indore से हूँ। पूरी मेरी स्कूलिंग, अर्ली लाइफ Indore में ही स्पेंड हुई है।
हम्म।
अ, मेरी फैमिली आखिरी तीन जनरेशन से Indore में है। हमारा Indore में इलेक्ट्रॉनिक्स, इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट जो यूज़ होता है उसका और रियल एस्टेट का Indore में बिजनेस है।
हम्म। हम्म।
अ, मेरा एक छोटा भाई है आर्यन, अ, वो मेरे से तीन साल छोटा है। सो, जब से मैं, मैं और आर्यन छोटे बच्चे थे, हमारे पेरेंट्स ये चाहते थे, एंड क्योंकि हम थोड़ा मारवाड़ी बैकग्राउंड से भी बिलोंग करते हैं, पेरेंट्स ये चाहते थे कि हम यंग एज से जितना हो सके उतना बिज़नेस के बारे में सीखें।
हम्म।
तो जब मैं स्कूल में भी था तो काफ़ी समय ऑफिस में स्पेंड करता था। मेरे डैड के जो बिज़नेस डिस्कशन होते थे उसमें साइलेंटली सुनता था कि किस तरीके से काम हो रहा है। अलग-अलग एम्प्लॉयज़ के साथ अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ visit करी है मैंने स्कूल में, समझने के लिए कि किस तरीके से अलग-अलग बिज़नेस चलते हैं। अ, उसके साथ ही साथ मेरे काफ़ी फ्रेंड्स, उनके पेरेंट्स, मेरे पेरेंट्स के जान पहचान के लोग, अलग अलग बिजनेसेस में इन्वॉल्व थे। सो उनके थ्रू जैसे टेक्सटाइल से लेके स्टील से लेके फाइनेंशियल मार्केट्स, अलग अलग इंडस्ट्रीज़ की समझ आई कि किस तरीके से बिजनेसेस फंक्शन करते हैं।
हम्म। हम्म।
क्योंकि मेरे पेरेंट्स ने मेरे को यंग एज से इतना एक्सपोजर देने की कोशिश करी, उसके कारण ही मेरा काफ़ी बिज़नेस की तरफ इंटरेस्ट हुआ और यंग एज से ही मैं बिज़नेस के अलग अलग एस्पेक्ट्स समझ पाया, जो कि आज मैं इन्वेस्टिंग में यूज़ कर रहा हूँ।
हम्म। ओके।
जब मैं स्कूल में था तो मैं उन पढ़ाकू बच्चों में से था जो काफ़ी मेहनत करते थे।
हम्म।
तो मेरा स्कूल का एकेडमिक ट्रैक रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा था, एक्स्ट्रा करिकुलर्स काफ़ी अच्छे थे।
ओके।
ट्वेल्थ में मैंने सी आई बोर्ड करा था और मेरी इंडिया में उसमें टॉप थ्री फोर में रैंक आई थी, Cambridge international.
सी आई बोर्ड क्या हुआ? Cambridge? ओ वाह,
सो उसमें मेरी इंडिया में टॉप थ्री रैंक आई थी और उसके कारण मेरा Columbia University, which is an Ivy League school, US के टॉप थ्री यूनिवर्सिटीज़ में है, वहाँ पे मेरा सिलेक्शन हुआ।
वाह। hmm. हम्म।
हर साल आठ से नौ लोग का यहाँ पे सिलेक्शन होता है और इंजीनियरिंग में हर साल तीन से चार इंडियंस का ही सिलेक्शन होता है। सो Indore से I was first student to also go there. So I think वो भी मेरे लिए काफ़ी गर्व की बात है।
हम्म।
अब थोड़ा मैं अपने भाई के बैकग्राउंड के बारे में बताऊंगा बिफोर आई स्टार्ट कि हमने कैसे इन्वेस्टिंग की वर्ल्ड में चालू किया।
हम्म, हम्म।
मेरा जो छोटा भाई है आर्यन, अ, मेरा छोटा भाई आर्यन एक इंटरनेशनल स्क्वॉश प्लेयर रह चुका है।
अच्छा।
उसने सात साल तक कंटिन्यूसली इंडियन स्कूल गेम्स जो रहता है वो विनर है उसका।
हम्म।
इंडिया में उसकी टॉप थ्री में रैंक रही है almost eight to nine years. उसने जूनियर एशियन स्कूल गेम्स में as India's captain he was selected and he has played many international tournaments as well. अभी he is currently in Dartmouth College, which is also an Ivy League school, and he is also a division one squash athlete there.
hmm. वाह।
तो बेसिकली मैं और आर्यन दोनों का जब से हम बच्चे थे हमारे में इच्छा थी कि कुछ करें, लाइफ में आगे बढ़ें। एंड मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे पेरेंट्स ने हमें इतना गाइड करा और उनने हमें इतना सपोर्ट करा और ऐसा प्लेटफॉर्म दिया जिससे हम आगे बढ़े। तो जो भी हमने लाइफ में सोचा, हमने सोचा कि इतना अच्छा प्लेटफॉर्म मिला है तो डेफिनेटली लाइफ में कुछ एक्स्ट्रॉर्डनरी करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो उसी कोशिश में मैं Columbia गया और मैं छोटा भाई आज डार्टमाउथ में, डार्टमाउथ कॉलेज।
कहाँ पे है?
हाँ
डार्टमाउथ में, ओके। वैसे एक जस्ट एक मजाक मजाक की बात है, तो वो शर्मा जी के लड़का चेंज करके अब खंडवाल जी, खंडेलवाल जी का लड़का कर दें?
हाँ,
हाँ?
आप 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 कर तो सकते हैं, कर तो सकते हैं ज़रूर, बट फिर हमें थोड़ी शर्म आने लग जाएगी।
<laughs> हाँ। <laughs> नहीं, amazing.
<laughs>
I think, uh, we have to give full credit to your parents.
Thank you so much.
I think उनकी जो, uh, पेरेंटिंग है उनसे सीखना चाहिए। कभी मौका मिलेगा तो कभी वीडियो रिकॉर्ड करना चाहूँगा या कभी उनसे मिलना चाहूँगा कि पेरेंटिंग कैसे करते हैं, बिकॉज इतनी यंग एज से आपको तैयार किया उन्होंने।
Definitely, definitely.
क्या
So basically जब मैं कॉलेज में गया तो मेरी इच्छा थी कि वहाँ I was doing industrial engineering and operations research as my major.
okay,
उस क्योंकि मेरे को ऐसा मेजर करना था जिसमें मेरे को एक बिज़नेस के डिफरेंट एस्पेक्ट्स रहते हैं, जैसे बिजनेस रहता है, फाइनेंस रहता है।
ऐसा क्यों? ओके,
आज computer science is an integral part of making any business successful.
Right, right,
तो industrial engineering is a combination of statistics, computer science, business, a lot of arts courses जो यूएस कॉलेजेस में पढ़ाते हैं। तो I felt as an overall package it teaches you all the aspects of a business. And I think उसमें जो चीज़ें रहती हैं जैसे ऑप्टिमाइजेशन रहता है, सप्लाई चेन मैनेजमेंट रहता है, आर टॉपिक्स जो आप कोई भी बिजनेस करें उसमें अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म,
So and I think Columbia में one of the most popular majors भी Industrial Engineering है। So that is why decided to go for the same.
Okay, interesting.
तो जब मैं कॉलेज गया, सो मैंने फर्स्ट ईयर में वहाँ पे एक स्टार्टअप चालू करा, बट बिकॉज तब थोड़ी मेरे को कम नॉलेज था कि किस तरीके से चीज़ें होती हैं, तो I could that could not succeed.
हम्म, हम्म,
तो कॉन्स्टेंटली मैं कॉलेज में सोचते रहा क्या करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ। बट जब एक बार कोविड हुआ मार्च 2020 में, और मैं तब कॉलेज ने सबको स्टूडेंट्स को घर भेज दिया, तो I came back to India.
हम्म,
मेरे भाई ने तब अपना ट्वेल्थ ग्रेड जस्ट ख़त्म करा था, तो ही also came back to India at that point. So after my third year then मैंने एक गैप ईयर लिया और मेरे भाई ने अपने ट्वेल्थ ग्रेड के बाद एक गैप ईयर लिया, बिकॉज कोविड में हमारे पेरेंट्स हमें भेजना भी नहीं चाहते थे इतनी दूर यूएस।
hmm, hmm,
तो उस समय हमारे डैड का प्रीवियसली थोड़ा इन्वेस्टिंग एक्सपीरियंस रहा है। एक समय हमारी फैमिली स्टॉक ब्रोकिंग का भी बिजनेस करती थी, ऑलमोस्ट 20-25 ईयर्स बैक।
ओ,
बट एक बार मेरे ग्रैंडफादर पास्ड अवे, उसके बाद मेरे डैड अकेले थे, तो he could not manage, so he decided to move ahead with it.
वही मैं सोचूं। हाँ, तो आपके Jeans में है मतलब शेयर मार्केट। हाँ,
सो सो मेरे डैड का एक्सपोजर था उस फील्ड में, and he understood how investors think and how investors behave and how investment happens.
हम्म, Lovely,
So I think वहाँ से, बिकॉज तब हम घर पे बैठे थे, सब बिजनेस भी बंद था, कुछ करने के लिए था नहीं, एंड क्योंकि ये कांस्टेंट आदत थी कि कुछ ना कुछ करते रहना है, तो हमने उनसे शेयर मार्केट के बारे में सीखना चालू करा कि कैसे investor psychology काम करती है, कैसे अलग-अलग मार्केट पार्टिसिपेंट्स काम करते हैं।
हम्म,
थोड़ा बिजनेस का नॉलेज था तो अलग-अलग बिजनेसेस किस तरीके से काम करते हैं। मेरे को और मेरे भाई को यंग एज से बुक्स पढ़ने का बहुत शौक है। हमारे घर में 2000 बुक्स से ऊपर की लाइब्रेरी है हमारे पास। तो मैं और आर्यन जो मेरा छोटा भाई है, हमने बहुत सारी बुक्स पढ़ना भी चालू करा। हम हफ्ते की at least one, one book a week तो मिनिमम रीड करते थे, उसके नोट्स बनाते थे, फैमिली में डिस्कस करते थे।
वाओ,
तो आप पीटर लिंच को देखें, वॉरेन बफेट को देखें, विलियम ओनील को देखें, ऐसे बहुत सारे अनेक जो वेल नोन ऑथर्स हैं उनकी बुक हमने उस समय पढ़ी। उसके साथ हमने बहुत सारे एजुकेशनल वीडियोस देखे, टेक्निकल्स पे बुक पढ़ी। सिंस मैंने Industrial Engineering Operations Research करी है, मेरे को थोड़ा स्टैटिस्टिक्स की भी नॉलेज होती है, तो किस तरीके से मार्केट में टेक्निकल्स वर्क करते हैं, स्टैटिस्टिक्स वर्क करते हैं, कैसे आप उनको अप्लाई कर सकते हैं। सो आई थिंक वहाँ से हमारी लर्निंग स्टार्ट हुई, हमारा बेस बिल्डिंग हुआ। स्टार्टिंग में हमारे पेरेंट्स ने थोड़ा सा कैपिटल हमें एलोकेट करा था हमारे एक पोर्टफोलियो का, एंड वहाँ पे हमने, अ, वहाँ से हमने अपनी इन्वेस्टिंग चालू करी।
Okay, this was what age you were in?
So 2020 में, तो तब मैं अराउंड मतलब 21 साल के आसपास समझ लेते हैं, अक्टूबर में मेरी बर्थडे आती है, and my brother was eighteen years at that time.
अच्छा। हाँ हाँ। आपके अक्टूबर में?
हाँ।
आप भी लिब्रन है क्या?
हाँ जी।
Oh my God, <laughs> I am also a Libran.
So so basically वहाँ से हमारी स्टार्ट हुई। पहले हमने बहुत गलतियाँ भी करी, बहुत गलतियों से सीखा भी, बहुत गलतियों से इम्प्रूव करा।
Hmm.
मार्केट अच्छा था तो we were able to perform well.
Hmm.
हमें 2020 में ऑफ कोर्स 100% प्लस रिटर्न आया because everything went up substantially.
Hmm.
2021 also we were able to perform well due to market being in favourable conditions for most of the year.
Hmm.
फिर 2021 में अगस्त में I went to US for my last year of college.
Hmm.
July 2022 में मैं ग्रेजुएट हुआ एंड जुलाई 2022 के बाद मैं इंडिया वापस आया।
हम्म। ओके।
एंड उसके बाद से I have been fully involve with 2x Capital, जो मेरे और मेरे भाई की कंपनी है, और मेरे फैमिली बिजनेस के साथ।
ओके। ओके। तो खुद का बिजनेस भी कर रहे हैं साथ में अब ये भी कर रहे हैं, या ज़्यादा टाइम आप यहाँ लगाते हैं और वहाँ कम?
तो हाँ जी, अब ऑलमोस्ट इक्वल टाइम दोनों समय, दोनों।
इक्वल टाइम। और वो जो फैमिली बिजनेस है दैट इज़ मैन्युफैक्चरिंग, जो आपने कहा था पहले की।
हाँ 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 जी।
ओके, दैट्स इंटरेस्टिंग।
सो
तो इसका मतलब आप, I mean just derivation of this statement, तो दिन भर का जो काम है वो सवा नौ से लेके साढ़े तीन, वो नहीं करते आप, क्योंकि अगर खुद का बिजनेस भी कर रहे हो तो वो काम तो नहीं कर सकते, राइट?
हाँ हाँ जी, हाँ हाँ जी, हम, हाँ जी, हम डे trading में इन्वॉल्व नहीं हैं, हम मेजरली स्विंग trading में इन्वॉल्व हैं।
अच्छा, ओके। और आई मीन जब स्विंग बोलते हैं तो मोटा मोटी एवरेज में कितने दिन का पोजीशन होता है कोई भी स्टॉक में?
सो हमने सो अगर हम स्पेसिफिकली एग्जांपल लें, लास्ट ईयर हमारा जो US Investing Championship में, अ, जिसमें हमने एंटर करा था, उसमें एवरेज हमारा टू टू थ्री क्वार्टर्स का होल्डिंग पीरियड था, six to nine Months का।
राइट, two to three quarters. Okay, this was F I जो नाइनटी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री की बात कर रहे हैं।
राइट
ये चैंपियनशिप जो है वो जैन से दिसंबर।
राइट सो
अच्छा, कई लोग मुझे पूछ रहे थे, सॉरी मैं, मेरी बहुत गंदी आदत है, मैं इंटरप्ट बहुत करता हूँ, नहीं आ, ये यूएस चैंपियनशिप है, इसमें इंडियन कैसे पार्टिसिपेट किया और वो लोग कैसे जज करते हैं?
हाँ जी, please please, my mistake, my mistake. Right right. So I think I will come back a little bit to the story and then I will come to ये कंपटीशन क्या होता है।
या प्लीज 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 या
सो जब जुलाई 2022 में मैं ग्रेजुएट हुआ, मेरे को लगा स्टॉक इन्वेस्टिंग एक ऐसी चीज़ है जो मैं और मेरे भाई ने काफ़ी टाइम स्पेंड करा है, हम अंडरस्टैंड करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
बट कोई भी चीज़ में जैसे मैथ्स, मेरे को बहुत अच्छी मैथ्स आती है, बट जब तक एग्ज़ाम में अच्छा नहीं कर पाऊँ तो It's no proof कि मेरे को अच्छी मैथ्स आती है।
हम्म हम्म।
हम कॉन्फिडेंट थे हम अच्छा कर सकते हैं। एंड हमने देखा कि वर्ल्ड का जो मोस्ट रिकग्नाइज प्लेटफॉर्म होता है for emerging fund managers, it's known as the US Investing Championship.
या Right.
ये पचास साल पुराना कंपटीशन है एंड आज के काफ़ी इसके जो पास्ट फिफ्टी ईयर्स में विनर्स हैं include many billionaire hedge fund managers today on Wall Street.
हम्म।
जैसे एक पॉल ट्यूडर जोन्स करके हैं, लुई बेकन करके हैं, मार्क मिनरवीनी बहुत फेमस ट्रेडर हैं वो हैं, मार्टी शॉर्ट्स हैं जो एक समय काफ़ी फेमस डे ट्रेडर भी थे, अनेक और ऐसे लोग हैं।
हम्म। हम्म।
तो हमने ये कंपटीशन एंटर करने का सोचा। अ, ये कंपटीशन पूरे कैलेंडर ईयर का कंपटीशन होता है, जैन से चालू होता है, दिसंबर तक होता है।
हम्म।
हमने ये कंपटीशन हमारी स्ट्रैटेजी के साथ मार्च 2023 में एंटर करा। दिसंबर 2023 तक हमने मेहनत भी करी, लक भी हमारे साथ थी, हमारा पोर्टफोलियो का 130% से ज़्यादा रिटर्न बैठा।
ओके।
ये कंपटीशन एक वर्ल्ड वाइड कंपटीशन है, सो जो भी वर्ल्ड वाइड से ज्वाइन करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। थोड़े इसमें जैसे जापान से भी पार्टिसिपेंट्स थे, ब्राज़ील से भी पार्टिसिपेंट्स थे जिनसे मैंने बात करी थी।
हम्म।
बेसिकली सिर्फ ईयर एंड में आपकी जो करेंसी की कंट्री की करेंसी रहती है उसके बेसिस पे आपका हर महीने रिटर्न वो चेंज करते हैं।
हम्म। ओके।
सो लेट से आपका हमारा जैसे 131% के आसपास रिटर्न आया था और रुपी डॉलर के अगेंस्ट दो two point one, two point two percent depreciate हुआ था फॉर द ईयर, तो उनने हमारा रिटर्न उसके अकॉर्डिंग से 129% पे एडजस्ट कर दिया था।
हम्म। और ये आप trading इंडियन मार्केट ही कर रहे थे, तो वहाँ कुछ कंपल्सरी नहीं होता है कि यूएस मार्केट ट्रेड करना पड़ेगा?
हाँ जी। नहीं नहीं।
आप रेस्पेक्टिव मार्केट ट्रेड करो, बट आपको रिपोर्टिंग देना पड़ेगा।
हाँ जी, हाँ जी,
तो जब आप रिपोर्टिंग चालू किए तो फर्स्ट जनवरी 2023 में आपने बोला कि मैं पार्टिसिपेट करूँगा और पहला आपने स्टेटमेंट दे दिया कि मेरा ये बैलेंस है अभी आज के रेट में।
राइट।
ओके।
सो बेसिकली हमने जो कैटेगरी में पार्टिसिपेट करा वो प्रोफेशनल कैटेगरी होती है जिसमें फंड्स पार्टिसिपेट करते हैं।
हाँ। ओके। ओके।
इसमें आपको अपनी, इसमें आपको आप रिटर्न अपना नहीं बताते उनको।
अच्छा।
बेसिकली वो आपसे सर्टेन रिपोर्टिंग मानते हैं कि आपने कितना कैपिटल इन्वेस्ट किया, आपका प्रॉफिट या लॉस क्या जनरेट हो रहा है, आपके ट्रेड्स का स्टेटमेंट लेते हैं एंड थोड़े अकाउंटिंग लेजर्स एक्सेट्रा आपसे लेते हैं to verify your results.
Okay.
And basically based on the information that you give to them, they calculate the returns on a monthly basis.
Okay. Okay. So, um, when, uh, you generated that kind of a return, तो आपके साथ और भी बहुत लोग होंगे, बहुत सब अलग-अलग कैटेगरी को बिलोंग करते होंगे।
Right.
तो आई थिंक आपका was the highest return in one category. वो क्या कैटेगरी होता है?
Right. So इसमें कैटेगरी रहती है which is known as the Money Managers Verified category.
Okay.
तो उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए एक मिनिमम अमाउंट ऑफ कॉर्पस आपको इन्वेस्ट करना पड़ता है एंड There is a certain fees that charge because इसमें रिजल्ट्स ऑडिटेड रहते हैं।
हाँ। अच्छा, तो what is the amount, minimum amount?
Past it's not that big, a million dollars only.
Okay, a million dollar मतलब आठ करोड़।
हाँ हाँ हाँ, मतलब हाँ, बट बट ज़्यादातर जो फंड्स पार्टिसिपेट करते हैं, they are participating with much larger amounts of sums of money.
मतलब आठ करोड़ वैसे बड़ा ही है इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से। हाँ हाँ, पर उससे भी फ़र्क पड़ता होगा ना, अगर आप आठ करोड़ से कर रहे हैं, कोई अस्सी करोड़ से कर रहा है, तो इतना रिटर्न तो अस्सी करोड़ वाले के लिए डिफिकल्ट होगा जनरेट करना।
आई थिंक आज की डेट में तो मार्केट में देयर आर इनफ अपॉर्चुनिटीज़ कि कोई कोई भी फंड साइज से पार्टिसिपेट करे तो they would be able to generate good returns.
हम्म,
And second, I I feel not only returns but also आपका रिटर्न का एट्रीब्यूशन किस तरीके से हुआ इज़ व्हाट्स इम्पोर्टेंट.
या वो तो अपने खैर नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे कि how do you define the quality of return.
Right,
Because बोलना बहुत आसान है कि मैंने इतना परसेंट रिटर्न जनरेट कर लिया, पर वो रिटर्न जनरेट करने के रिस्क क्या लिया, मेहनत कितना किया, वो सारी अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।
right,
तो आप चौबीस साल के हैं और ऑलरेडी आपको एक रिकग्निशन मिल गई है, राइट? तो obviously you have a plan for your future. तो एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अभी आप कुछ और करने का सोच रहे हैं? You are already a graduate now, right?
right.
या अंडर ग्रेजुएशन हो गया आपका?
सो मेरा अंडर ग्रेजुएशन हो गया था, बट सिंस मैं Columbia से पढ़ा हुआ हूँ, जो वर्ल्ड के मतलब टॉप थ्री मोस्ट डिफिकल्ट कॉलेजेस में आता है to get in, I think M B A के लिए तो या फर्दर स्टडीज़ के लिए I would not be going.
हाँ हाँ हाँ, Okay,
इस साल कंपटीशन में मेरा छोटे भाई का एंट्री हमने डाली है हमारे कंपनी की तरफ से।
अच्छा, ओके
फेब एंडिंग उन, उनका उनका अठारह परसेंट रिटर्न था और वो कंपटीशन में सेकंड पोजीशन पे चल रहे थे।
ओके, वाह वाह। अच्छा, ये भी दिखता रहता है क्या रियल टाइम?
हाँ हाँ, हर महीने अपडेट होता है और हर तीन महीने में पब्लिकेशंस भी न्यूज़पेपर्स में आते हैं।
अच्छा अच्छा, दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग। तो अ, तो आप और आपके भाई दोनों साथ में मिलके ही ये बिजनेस को आगे बढ़ा रहे हैं, if I can use that word.
हाँ जी, हाँ जी,
या तो लास्ट ईयर आपने परफॉर्मेंस किया, इस साल छोटे भाई का परफॉर्मेंस होगा, बट अल्टीमेटली आप लोग दोनों मिलके ही कर रहे हैं logically, right?
हाँ हाँ हाँ।
So do I सी you becoming a global fund manager, hedge fund at some point of time?
So हमारा एम ये है कि हम अपने एजुकेशन बैकग्राउंड और Columbia और डार्टमाउथ का जो Ivy लीग का एलुमनाई रहता है, जो वर्ल्ड में आज फाइनेंस मार्केट में सबसे ज़्यादा वेल प्लेस्ड एलुमनाई है, अ, हमारी understanding of Indian markets and our understanding कि इंडिया अगले दस, पंद्रह, बीस साल में वर्ल्ड की सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग कंट्री होगी और काफ़ी फॉरेनर्स इंडिया में इन्वेस्ट करना चाहेंगे, तो हम उनके लिए एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना चाहते हैं जिसके थ्रू वो इंडिया में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं।
Hmm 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 wow, lovely lovely. So दोस्तों, वी हैव, uh, मैं, मैं भविष्यवाणी कर देता हूँ कि इंडिया से एक बहुत बड़ा ग्लोबल हेज फंड आने वाला है और इट्स मैटर ऑफ टाइम, पाँच साल लगे, सात साल लगे, दस साल लगे, किसी को पता, क्या पता है। और, uh, मुझे लगता है कि, uh, Structures like GIFT City वगैरह जो गवर्नमेंट भी चाह रहा है कि वहाँ से कुछ बड़े नाम उभर के आएँ, तो hopefully will सी, I don't know, इनसे मेरी बात नहीं हुई है गिफ्ट सिटी वगैरह की, बट जस्ट एक मेरे माइंड में इमीडिएटली आया तो मैंने रिएक्शन दे दिया कि हो सकता है कि ग्लोबल हेज फंड क्रिएट हो जाए गिफ्ट सिटी से और आप वो नंबर वन परफॉर्मर प्लेयर बन जाए वहाँ से।
Definitely. हाँ, thank you, thank you so much.
या ग्रेट। सो दोस्तों ये था इनके बारे में very inspiring story. I think, uh, कुछ नहीं तो ये वीडियोस अपने बच्चों को दिखाइएगा ताकि इंस्पिरेशन मिले, और, uh, हम बच्चों को क्या बड़ों को भी दिखाइए ताकि हमको भी पता लगे कि कैसे हम लोगों को वर्क करना, सॉरी फ़ोन आ गया था, <laughs> कैसे वर्क करना है, uh, एक पाथ हमारे बच्चों के लिए भी हमको तैयार करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहाँ पर लैपटॉप सामने रहेगा और डिटेल स्ट्रैटेजी डिस्कशन करेंगे तन्मय के साथ में। सी you tomorrow.
Perfect, thank you.